आपने khesari lal yadav का वो वीडियो जरूर देखा होगा जिस वीडियो में khesari lal yadav एक मंच पर नजर आते हैं और स्टेज प्रोग्राम कर रहे होते हैं और प्रोग्राम करने के दौरान अचानक से khesari lal yadav को अपने, अ, करियर की शुरुआती टाइम की बातें याद आने लगती हैं और उसी वक्त khesari lal yadav ये कहते हैं कि जब मैं Industry में नया-नया आया था, शुरू-शुरू में मैं जब फिल्में कर रहा था, उस वक्त जब मैं मुंबई गया तब मुंबई के बड़े-बड़े डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, यहाँ तक कि Rani Chatterjee जो कि मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं, उन्होंने भी कहा था कि Khesari जैसा गंदा एक्टर आपको मिला कहाँ से। यानी khesari lal yadav ये कह रहे थे कि जब मेरी फिल्म आ रही थी, जब मैं शुरू शुरू फिल्मों में काम करना शुरू किया था, उस वक्त Rani Chatterjee जो कि अब मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं, उन्होंने उस वक्त में एक प्रोड्यूसर से कहा था कि Khesari जैसा गंदा हीरो आपको मिला कहाँ से, मैं इसके साथ काम नहीं करूंगी। और आज वही Rani Chatterjee हैं जो मेरे साथ काम करने की इच्छा रखती हैं, मुझे फोन करती हैं और कहती हैं कि Khesari जी चलिए साथ में कोई काम किया जाए। khesari lal yadav ने जब ये बात स्टेज प्रोग्राम के दौरान कही थी, उस वक्त की ये क्लिप सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, बहुत ज़्यादा चर्चे में आई थी और Khesari फैंस ने Khesari का ये वीडियो देखकर, स्टेज प्रोग्राम का ये क्लिप देखकर Rani Chatterjee को खूब बुरा भला बोला था, बहुत गालियां दी थी, बहुत कोसा था कि Rani Chatterjee ने उनके स्टार को ऐसा क्यों बोला। और अब Rani Chatterjee khesari lal yadav को पहली बार जवाब देते हुए Khesari की इस बात का खंडन की हैं। दरअसल Rani Chatterjee से एक इंटरव्यू के दौरान एक पत्रकार ने इस पूरे प्रकरण से जुड़ा एक सवाल किया और उनसे कहा कि क्या ये बात बिल्कुल सही है कि आपने khesari lal yadav के लिए इस तरीके की बातें कभी बोली थी। तब Rani Chatterjee ने उस पत्रकार से कहा कि देखिए, मुझ-, मुझसे आज तक किसी ने इस प्रकार का सवाल नहीं किया और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने ये सवाल मुझसे किया और मुझे अपनी बात रखने का मौका मिला, ताकि मैं उन तमाम फैंस को जो khesari lal yadav के कट्टर फैंस हैं उनको ये क्लियर कर सकूं कि आखिर सच्चाई क्या थी और khesari lal yadav कितने बड़े झूठे हैं और बातों को किस प्रकार से तोड़ मरोड़ कर परोसते हैं। आपको बता दें कि Rani Chatterjee ने कहा कि देखिए कि 2012 में जो मेरी नागिन फिल्म आने वाली थी, उस, वो जो फिल्म थी उसके प्रोड्यूसर, आ, राजकुमार पांडे जो प्रदीप पांडे चिंटू के पिताजी हैं वो थे और उन्हीं के निर्देशन में मैं नागिन फिल्म कर रही थी। 2012 में इस फिल्म की शूटिंग होने वाली थी और चूंकि नागिन फिल्म थी तो इसमें सबसे ज़्यादा रोल मेरा ही था और इसमें जो सेकंड रोल था यानी सेकंड जो लीड थी, जो हीरो इस फिल्म में होता उसका कम रोल था। उसके लिए राजकुमार पांडे एक नए हीरो की तलाश में थे और जो कि हम लोगों को नहीं मिल रहा था। इसी क्रम में राजकुमार पांडे को एक बंगाली Industry के बंगाली फिल्मों के एक्टर मिले जिनका नाम जीत था और जीत का मेरे पास एक दिन अचानक से फोन आता है शूटिंग से 10 दिन पहले कि वो लद्दाख में किसी फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो मेरे साथ नागिन फिल्म में काम नहीं कर पाएंगे। और इस बात की जानकारी जब Rani Chatterjee प्रदीप पांडे चिंटू के पिता राजकुमार पांडे को देती हैं तो राजकुमार पांडे को इस बात की चिंता होने लगती है कि आखिर जीत की जगह इस फिल्म में किस एक्टर से काम कराया जाए, कौन एक्टर है जो इस फिल्म में काम कर सकता है, वो भी Rani Chatterjee के साथ। ऐसे में Rani Chatterjee बताती हैं कि राजकुमार पांडे के दिमाग में khesari lal yadav आते हैं, जो Industry के लिए बिल्कुल नए थे, तब तक शायद उनकी एक दो फिल्म आई थी और khesari lal yadav को Rani Chatterjee न एज अ सिंगर जानती थी न एज अ एक्टर जानती थी। तब khesari lal yadav बहुत ज्यादा पॉपुलर भी नहीं थे। Rani Chatterjee आगे कहती हैं कि जब राजकुमार पांडे ने मेरे पास ये प्रस्ताव रखा कि khesari lal yadav नाम का सिंगर है, ठीक ठाक काम कर रहा है, एक दो फिल्में उसने की है, क्या हम आपके साथ इस फिल्म में उसको रोल दे सकते हैं, तब Rani Chatterjee ने कहा कि मैंने न मना किया ना हाँ कहा। मैंने कहा कि सर आप देख लीजिए, आपको इस फिल्म के लिए जो भी ठीक लग रहा है आप उसको रख लीजिए, कोई नया एक्टर ही सही, लेकिन समय कम है, अब हमारे पास समय इतना नहीं है कि हम दूसरा हीरो ढूंढने जाएं, इससे अच्छा कि जो मिल रहा है उससे काम करा लिया जाए। तब Rani Chatterjee ने कहा कि जब मैंने ये बात कही तब राजकुमार पांडे ने khesari lal yadav को नागिन फिल्म में मेरे साथ काम करने का मौका दिया। और जब khesari lal yadav से मेरी मुलाकात हुई, जब हम लोग शूटिंग के सेट पर मिले, बातचीत किए, तब khesari lal yadav मुझसे और मोनालिसा से पहली बार मिलते हैं और उस वक्त उनका पहला लाइन यही था कि मुझे रात भर नींद नहीं आई है ये सोचकर कि मैं अगले दिन Rani Chatterjee और मोनालिसा के साथ काम करने वाला हूं। Rani Chatterjee कहती हैं तब भी मैंने khesari lal yadav को बहुत कंफर्ट फील कराया, सहज महसूस कराया, बोला ऐसी कोई बात नहीं, आप बहुत अच्छा काम कर लीजिएगा, आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। khesari lal yadav की बातों का खंडन करते हुए Rani Chatterjee साफ तौर पर यह कहती हैं कि खेसारी एक नंबर के झूठे हैं, वो जो बात स्टेज शो पर बोले थे वैसी बात मैंने कभी खेसारी के लिए बोला ही नहीं था। इसके अलावा khesari lal yadav की बातों का खंडन करते हुए Rani Chatterjee एक और किस्सा सुनाती हैं और कहती हैं कि एक प्रोड्यूसर थे, उन्होंने एक बातचीत के क्रम में मुझसे कहा था कि khesari lal yadav ने कहा है कि Rani Chatterjee बुढ़िया लगती है। तब मैंने khesari lal yadav के लिए उस प्रोड्यूसर से ये बात कहा था कि पहले khesari lal yadav को कह दीजिए कि जाकर अपनी शक्ल देख लें। Rani Chatterjee कहती हैं कि शायद वो प्रोड्यूसर मेरी इस बात को khesari lal yadav के पास गलत तरीके से रिप्रेजेंट किए होंगे, तब khesari lal yadav ने ये बात कही होगी कि मैंने उनके साथ काम करने से मना कर दिया था। बाकी Rani Chatterjee साफ तौर पर इस बात को क्लियर कर दी है कि पूरी वाकया क्या थी, कब किसने किसको क्या कहा था। Rani Chatterjee ये भी कहती हैं कि अगर मैं ऑब्जेक्शन जता देती और राजकुमार पांडे सर से ये कह देती कि मुझे khesari lal yadav के साथ काम नहीं करना है, मुझे khesari lal yadav को अपने फिल्म में रोल नहीं देना है, तो वो कतई नहीं देते। अगर khesari lal yadav को नागिन फिल्म में काम करने का मौका मिला है तो वो सिर्फ मेरी वजह से, क्योंकि मैंने हाँ किया था। Rani Chatterjee ने यह भी कहा कि कभी भी khesari lal yadav मेरे सामने आकर बैठेंगे तो मैं उनसे सामने से ये पूछूंगी कि मैंने कब आपको फोन करके ये कहा है कि हम लोगों को साथ में फिल्में करनी चाहिए। रानी ने कहा कि चाहे वो Pawan singh हो, मनोज तिवारी हो, निरहुआ हो या khesari lal yadav हो, मैं किसी स्टार को फोन करके नहीं कहती या किसी से रिक्वेस्ट नहीं करती कि मुझे आपके साथ फिल्में करनी है। बाकी आप इस पूरे प्रकरण को कैसे देखते हैं अपनी राय बताइएगा, आपको कौन सही लगता है कौन गलत, कमेंट बॉक्स में लिखकर जाइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।